हेलो दोस्तों, आज है दिसंबर की 15 तारीख और आज हम दोस्तों बात करेंगे कुछ ऐसे पौधों के बारे में जो पौधे आप बहुत कम खर्च किए, कम कॉस्ट में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। ये सभी प्लांट्स बहुत ज़्यादा बढ़िया फूल देते हैं विंटर में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमारा जो पौधा है इसका नाम है पेटूनिया। पेटूनिया में बहुत बढ़िया और वाइब्रेंट कलर की फ्लावरिंग होती है, बहुत सारे कलर्स आपको मिल जाते हैं। ये एक तरह का दोस्तों ऐसा पौधा है जो आप अभी भी लगाएंगे, अभी से लेकर जून जुलाई तक फूल अच्छे से देता है अगर आप बढ़िया तरीके से केयर करोगे। आगे जाके गर्मियाँ जब ज़्यादा आती हैं या फिर बारिश आती है उस वक्त ये थोड़ा सा ख़राब होता है। इसको दोस्तों बीज से उगाया जाता है और इसका जो कॉस्ट रहेगा केवल 20 से 25 का आपको नर्सरी से मिलेगा। अगर आप नर्सरी में जाएंगे तो आपको इसी रेट में ये जो एक पौधा मिल सकता है। 5 से 6 कलर लेकर आएँ तो गार्डन में बहुत ज़्यादा कलरफुल ये लुक ऐड करता है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है गजेनिया। गजेनिया भी दोस्तों बहुत ज़्यादा पॉपुलर प्लांट है और इसमें बहुत सुंदर ब्राइट कलर के फूल आते हैं। और ये दोस्तों जो प्लांट है ये भी 25 से 30 रुपए का आपको नर्सरी से मिल जाएगा। गजेनिया में दोस्तों जो फ्लावरिंग है जब अच्छे से धूप निकलती है तब ओपन होता है, इसका जो फूल है तब खिलता है और साथ में बहुत सारे रंगों में ये पाया जाता है। इसकी जो हाइब्रिड वैरायटीज़ होती हैं वो बहुत ड्वार्फ रहती हैं, ज़्यादा वो उसकी हाइट भी नहीं होती। और आप बालकनी गार्डन के लिए इस पौधे को चूज़ कर सकते हो क्योंकि इसकी फ्लावरिंग है जो एक एक फूल है 4 से 5 दिनों के लिए खिला रहता है। तो जो गजेनिया का पौधा है ये भी आप नर्सरी से अभी लेकर आ सकते हैं। और इसी के साथ दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है एंटीराइनम या डॉग फ्लावर बोला जाता है। ये दोस्तों मेरा एक तरह का फेवरेट प्लांट है क्योंकि इसमें जो फूल आते हैं इकट्ठे आते हैं, क्लस्टर में फ्लावरिंग होती है। जैसे आप देख सकते हो इसकी एक बार मैंने पिंचिंग की है, अपने आप को इतना ज़्यादा इसने फिल कर लिया है कि पूरी तरह से बुशी प्लांट हो चुका है। तो ये बहुत ही ईजी ग्रोइंग प्लांट है। ये सिर्फ केवल मुझे 25 रुपये का एक पौधा मिला था और मैंने इकट्ठे प्लांट्स लिए थे। इनमें से कलर्स भी आप कलर वाइज लेकर आओगे तो बहुत सारे रंग हैं। और इस पर अगर आपको अच्छे से फूल चाहिए तो जब इसके फूल खिलकर हट जाते हैं एक बार प्रूनिंग कर दीजिए, अगर ये जो इसकी जो फूल हैं खिलकर हट जाते हैं उनकी, इसके बाद ये और ज़्यादा बुशी लुक देना शुरू कर देगा। और दोस्तों हमारा जो अगला प्लांट है इसका नाम है ऑर्नामेंटल केल या कैबेज। ये दोस्तों जैसे इसके पत्तों में रंग आता है, अगर आप देखेंगे जब ये जो पौधा है जब ज़्यादा ठंड होती है इसमें इसके लीव्स हैं उसका जो कलर है वाइट में चेंज होता है, तब्दील होता है या फिर पर्पल हो जाता है। तो ऐसे जो फूल रंग है इसमें आते हैं, फूल तो वैसे इसमें नहीं खिलते हैं, पर इसका अगर आप पौधा लेना चाहें सिर्फ आपको 15 से 20 रुपये का मिलेगा। काफ़ी जगह पर 30 का भी मिल सकता है, पर ऐसा है कि ये जो प्लांट है इसके आप बाद में बीज भी सेव कर सकते हो। ये बहुत ही हार्डी प्लांट है, इतनी जल्दी से मरता नहीं है, कोई भी मिट्टी में लगा सकते हैं। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है नास्टर्शियम। नास्टर्शियम की दोस्तों बेल होती है, आपने सुना होगा। ये जो प्लांट है ये बहुत ही ईजी ग्रोइंग है। ये मैं हमेशा बीज से ग्रो करता हूँ, मैं कभी भी इसको नर्सरी से लेकर नहीं आया हूँ। नर्सरी से अगर आप लेना चाहें तो सिर्फ 15 से 20 रुपये का आपको मिलना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये जो प्लांट है इसके बीज भी बहुत जल्दी से बन सकते हैं। अगर आप एक बार लगाओगे तो अगले साल ये अलग अलग गमलों में आपको दिखेगा, क्योंकि इसके जो बीज है खुद ब खुद भी ग्रो हो, हो जाते हैं जब भी इनका सीज़न आता है। इसमें फूल बहुत बढ़िया आते हैं और हैंगिंग प्लांट आप एक कह सकते हैं, ईजी ग्रोइंग है नास्टर्शियम।
और ये दोस्तों हमारा अगला प्लांट है, इसका नाम है पेंजी। पेंजी में भी दोस्तों फूल बहुत रंगों के आते हैं, आप देख सकते हो इसमें जो कलर्स हैं वो बहुत अलग अलग आते हैं, इसलिए इसको ज़्यादातर लगाया जाता है। पर इसके दो से तीन पौधे आप लगाओगे मुझे लगता है तब ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि इसके जो प्लांट है थोड़ा सा टाइम लेते हैं बुशी होने के लिए। होंगे ज़रूर जिसमें इसमें बहुत सारी कलियाँ भी आएंगी, बहुत सारी ब्रांचेस भी आएंगी, पर अभी अगर आप अच्छे तरीके से इकट्ठे फूल लेना चाहते हो अभी आप इसके दो या तीन पौधे इकट्ठे लगा सकते हो। ये सिर्फ पच्चीस से तीस रुपये का आपको नर्सरी से मिलेगा। और ये है दोस्तों हमारा अगला पौधा, ये है गुलसर्फी या कैलेंडुला। ये सिर्फ दोस्तों बीस से पच्चीस रुपए का आता है। काफ़ी लोगों को लगे ये कॉमन प्लांट है, पर मैं आपको बताऊं जब से मैंने गार्डनिंग की जर्नी शुरू की है ये पौधा हर एक साल मेरे गार्डन में रहता है। इसमें फूल इतने ज़्यादा आते हैं, ना ही ज़्यादा हमें इसमें कुछ डालने की ज़रूरत है, केयर करने की ज़रूरत है। सिर्फ आपको पौध लेकर आनी है और इसका अच्छे से केयर करनी है, पानी वगैरह आप बढ़िया तरीके से दे दीजिए। उसके आ, उसके अलावा आपको कुछ भी इसमें चीज़ें देने की ज़रूरत नहीं है। तो ये पौधा आप ज़रूर लगाएं, बहुत ही हार्डी प्लांट है। और अगर आप बिगनर हो तो गुलसर्फी का पौधा आप अभी लेकर आएँ। और दोस्तों हमारा अगला प्लांट है, ये है मैरीगोल्ड। ये भी दोस्तों वैसे ही है, गेंदे का पौधा आपने सभी जगह पे देखा होगा। इंडिया में सबसे ज़्यादा यही फूल को पहचाना जाता है कि ये गेंदे का पौधा है, क्योंकि इसमें फूल ही बहुत बढ़िया आते हैं। और एक रीज़न ये भी है कि इसमें फूलों का रंग बहुत ज़्यादा ब्राइट होता है। आप देख सकते हो मेरे पास जो ये वैरायटी है ये मैंने बीज से ग्रो की है। हालांकि इसके दो तीन बार पिंचिंग खुद ब खुद जो गिलहरियाँ उन्होंने कर दी हैं, उसके बाद अभी फूल खिलने उन्होंने दिए हैं। तो ये दो चार खिल रहे हैं तो बहुत बढ़िया तरीके से फूल देते हैं। ये देख सकते हो ये बहुत बड़ा फूल इसका आएगा, क्योंकि इसको मैंने बचा के रखा था गिलहरियों से। और ये दोस्तों मैरीगोल्ड की वैरायटी है, फ्रेंच मैरीगोल्ड। इसको मैं अलग आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि ये भी आपको अलग ज़रूर लगाएं। आज जैसे अगर आप मैरीगोल्ड लगाते हैं तो बड़े फूलों वाला भी लगाएं और साथ में ये छोटे-छोटे फूलों वाले भी ज़रूर लगाएं। इनकी दोस्तों बहुत सारे ब्राइट कलर, छोटे-छोटे जो फूल हैं पंद्रह से बीस दिनों के लिए खिले रहते हैं। इनके फूल जल्द से नहीं ख़राब होते हैं, तो इसी वजह से आपको मैं बताऊँगा। और जब इसके फूल ख़राब होने शुरू हो जाएँ, बीज बनने से पहले ही आप क्या करें, इसके पिंचिंग कर दें, तोड़ दें। उसके बाद इतनी सारी कलियाँ आएंगी, आपका पौधा पूरी तरह से भर जाएगा। तो इस पौधे को भी बीस से पच्चीस का आप नर्सरी से लेकर आ सकते हो। और दोस्तों हमारा अगला पौधा है, इसका नाम है कोलियस। कोलियस दोस्तों एक तरह का फॉइलेज प्लांट है और ज़्यादातर इसको गर्मियों में ग्रो किया जाता है, पर हमारे यहाँ पे सर्दियों में ये ग्रो हो जाता है। जैसे भी कोहरे के दिन आएंगे, ज़्यादा ठंड पड़ेगी, तब इसको थोड़ा सा बचा के रखना पड़ेगा, पर इतना ज़्यादा मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं लगी आज तक, क्योंकि ये इजी ग्रोइंग प्लांट है। इसकी कटिंग भी ग्रो हो जाती है। एक पौधा अगर आप लेकर आओगे अगले सीजन आप दस से बारह गमले इसके आराम से तैयार कर सकते हो। बीस रुपये का इसका पौधा आता है। मैं सेपलिंग इसकी लेकर आया था, सीडलिंग, सिर्फ मुझे पाँच या दस रुपये की ये मिली थी। तो ये भी आप पौधा लेकर आ सकते हो। इसमें आप देख सकते हो कलर्स कितने ब्राइट आते हैं। ये सिर्फ तीन कलर्स हैं, पर मेरे गार्डन में इसके कम से कम पंद्रह से बीस वैरायटीज़ हैं जो मैंने ऐड करी हुई हैं। पिंचिंग दोस्तों इसकी करनी ज़रूरी है, जिसके साथ ये पौधा बुशी हो जाता है।
और इसी के साथ दोस्तों हमारा अगला प्लांट है, इसका नाम है हाइपोएस्टस या इसको पोल्का डॉट भी बोला जाता है। ये दोस्तों एक तरह का फॉइलेज प्लांट है, पता नहीं क्यों ये बहुत ज़्यादा महंगा सेल होता है। हमारे यहाँ पे सिर्फ ये 20 या 30 रुपए का सेल होता है और ईजी ग्रोइंग है। अगर आप कटिंग से ग्रो करेंगे, हर एक कटिंग आपकी सक्सेसफुल जाएगी। ये बहुत ही आसानी से कटिंग से प्रोपेगेट हो जाता है। इसको आप दोस्तों आप सेमी शेड एरिया में भी रख सकते हो, धूप में भी रख सकते हो। शेडी एरिया में इसका बढ़िया कलर निकल कर आएगा। और पॉट रिक्वायरमेंट दोस्तों इसको छः इंची से ऊपर नहीं चाहिए चाहिए पर मैंने सात इंची में लगाया हुआ है, तो ग्रोथ के हिसाब से आप देख सकते हो ये पॉट बड़ा ही लग रहा है, तो आप छोटे गमले में लगाए। और दोस्तों हमारा अगला प्लांट है, इसका नाम है क्राइसेंथेमम या गुलदोदी भी इसको बोला जाता है। ये भी बहुत सारे कलर्स में आ जाती है, रंगों में आ जाती है, वैरायटीज़ भी इसकी बहुत सारी आती हैं। आजकल सिंजेंटा से बाहर से इंपोर्टेड इसके प्लग्स या रूटेड कटिंग्स आती हैं जो एकदम से इकट्ठे फूल देते हैं। जो आपने देखे होंगे नर्सरी में कि चार चार पाँच पाँच सौ के वो गमले होते हैं पूरी तरह से भरे हुए। तो ये दोस्तों ये पौधा बहुत आसानी से लग जाता है। इसकी नॉर्मल वैरायटी लेंगे आपको बीस रुपये का पौधा मिल जाएगा, पाँच से सात रुपये की इसको पौध मिल जाएगी। पौधे लेकर आएंगे वो भी आपको बहुत बढ़िया फूल देगी। ये हार्डी प्लांट है। और दोस्तों हमारा अगला प्लांट है, इसका नाम है डेलिया। डेलिया दोस्तों मेरा एक तरह का फेवरेट प्लांट है क्योंकि इसमें फूल भी बहुत बड़े-बड़े खिलते हैं और इसमें कलर्स बहुत ज़्यादा आते हैं। जब भी इसमें फूल आते हैं दोस्तों मैं इसको शेडी एरिया में शिफ्ट कर देता हूँ। उसका कारण ये रहता है कि फूल जो होते हैं अगर हम पूरी धूप में रखेंगे जल्द से ख़राब हो जाते हैं। मैं इनको अच्छे तरीके से जब फूल आ जाते हैं तब शेड में शिफ्ट करता हूँ। और ये पौधा सिर्फ आपको 20 से 30 का मिलेगा। अगर आप सैपलिंग लेकर आना चाहें तो सिर्फ आपको 10 रुपये की मिल जाएगी। अभी अगर फूलों वाले पौधे लेंगे तो 50 से 60 रुपये के मिल रहे हैं क्योंकि ये अर्ली सीज़न में अभी बाहर से आ रहे हैं इस वजह से। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है वो है हमारे पास कलांचो। कलांचो में भी दोस्तों फ्लावरिंग अच्छी होती है। ये हालांकि मैं ये तो नहीं कहूँगा कि बहुत सस्ता पौधा होता है, पर जैसे आप मान लीजिए एक तो परमानेंट प्लांट है, इसके साथ के साथ आप इसकी कटिंग भी बना सकते हैं, ना ही इसको ज़्यादा केयर की ज़रूरत है और अगले साल ये और ज़्यादा इकट्ठे फूल देता है। तो ऐसा पौधा थोड़ा सा महंगा भी मिले आपको लगाना चाहिए। अगर आप ऐसा एक शूट वाला पौधा लेके लेंगे तो आपको पचास से साठ रुपये का मिलेगा। अगर आप इकट्ठा एक पॉट लेंगे जो पुणे से आता है वो डेढ़ सौ के आसपास होता है, उसमें तीन पौधे इकट्ठे होते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि तीन लेने हैं, एक ही लीजिए, उसके साथ आपको बहुत अगले साल कटिंग्स बना सकते हैं। और दोस्तों हमारा जो अगला प्लांट है इसका नाम है डेंथस। डेंथस भी दोस्तों बहुत ही अच्छा प्लांट है और ये एक तरह का परमानेंट प्लांट ही मैं कहूँगा क्योंकि ये इतनी जल्दी से आपका पौधा ख़राब नहीं होगा। मैंने इसको लगा के देखा है, ये सालों साल चलता है और एक साल में अगर फूल दें दूसरे साल ये पूरी तरह से गमले को भर लेता है। सिर्फ ये चीज़ रहती है जब भी इसमें आपको लगे कि फूल खिलकर हट गए हैं तो इसकी अच्छे से सफाई कर दी अगर एक महीने में जो भी गले सड़े पत्ते रहते हैं उसके साथ इसकी ग्रोथ और ज़्यादा तेज़ होती है और ना ही कोई फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है दोस्तों। ये जैसे क्लस्टर में फ्लावरिंग करता है तो आप इसको भी लगा सकते हैं। और ये दोस्तों हमारा लास्ट प्लांट है, इसका नाम है मिमुलस। इसका आज फूल खिला था, ये मैंने वीडियो कल शूट की है तो मैं दिखाऊंगा आपको। इसमें दोस्तों जो फ्लावर होते हैं वो पेटूनिया जैसे खिलते हैं पर छोटे होते हैं, इकट्ठे खिलते हैं। हैंगिंग बास्केट के लिए या रेलिंग प्लांटर्स के लिए मैं आपको कहूँगा ये बहुत ही अच्छा प्लांट है, आप इसको ज़रूर लीजिए। और ये दोस्तों बुशी भी बहुत जल्दी हो जाता है।
मैं जो भी कोई पौधे लगाता हूँ, जैसे फूलों वाले पौधे, मुझे फूलों से ज़्यादा उनकी ग्रोथ देखना पसंद रहता है कि कैसे वो ग्रो करते हैं। तो ये बुशी प्लांट्स रहते हैं तो मैं ऐसे पौधों को ज़रूर ऐड करता हूँ। ऐसे ही डेलिया जो होते हैं, मैरीगोल्ड होते हैं, इनके जो पत्ते हैं जब बहुत हरे भरे होते हैं पौधे तो बढ़िया लगते हैं देखने के लिए। तो फूलों के साथ साथ मैं इनको भी ध्यान में रख के पौधे लगाता हूँ। और ये दोस्तों कुछ पौधे थे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपका कोई और क्वेश्चन है रिलेटेड एनी प्लांट, आप कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you for watching.